नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। सहायक पुलिस कर्मियों का आंदोलन आज से। गुमला जिले के सभी 250 सहायक पुलिस अपना स्थायीकरण करने, मानदेय बढ़ाने, भत्ता देने सहित अन्य मांगों को लेकर आंदोलन तेज कर दिया है। बता दें, शुक्रवार को भी सभी सहायक पुलिस काला बिला लगाकर ड्यूटी की। वहीं सहायक पुलिस के जवानों ने कहा कि 25 व 26 सितंबर को हम सभी 250 सहायक पुलिस सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इसके बाद 27 सितंबर को राजभवन, मुख्यमंत्री आवास, राज्यपाल आवास के सामने शांतिपूर्ण धरना दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं हो जाती आंदोलन जारी रहेगा। बता दें, गुमला जिला के अलावा झारखंड राज्य के नक्सल प्रभावित अन्य 11 जिलों के भी सहायक पुलिस आंदोलन में हैं। झारखंड में छठी और सातवीं के खुले स्कूल, संख्या कम। राजधानी में छठी से आठवीं तक के स्कूल शुक्रवार को खोल दिए गए हैं। बता दें, स्कूलों में मिला जुला माहौल देखने को मिला है। जहां कुछ स्कूलों में भारी तादाद में छात्र उपस्थित हुए, वहीं कुछ स्कूलों में छात्र न के बराबर ही आए हैं। बता दें, गाइडलाइन के तहत राज्य के सभी स्कूलों में छठी, सातवीं और आठवीं की कक्षाओं को शुरू किया गया है। जहां कुछ निजी स्कूल ऑनलाइन परीक्षा के कारण नहीं खोले हैं, वहीं सभी सरकारी स्कूल खुल गए हैं। वैष्णो देवी के लिए रांची से चलेगी ट्रेन। आईआरसीटीसी द्वारा वैष्णो देवी के साथ उत्तर भारत दर्शन यात्रा 12 दिसंबर से शुरू की जाएगी। बता दें, आईआरसीटीसी के एरिया मैनेजर जुवराज मिंज ने बताया कि यह कार्यक्रम 8 रात और 9 दिन का होगा। इसके अंतर्गत वैष्णो देवी, हरिद्वार, मथुरा, वृंदावन, राम जन्मभूमि मंदिर के दर्शन कराए जाएंगे। यह यात्रा तीर्थ यात्रा विशेष पर्यटन ट्रेन से कराई जाएगी। ट्रेन रांची से 12 दिसंबर को खुलेगी और बोकारो, धनबाद, आसनसोल, चितरंजन, जामताड़ा, मधुपुर, जसीडीह, झाझा, किऊल, मोकामा, बख्तियारपुर, पटना, आरा, बक्सर, पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन होते हुए वैष्णो देवी जाएगी। सफर के दौरान यात्रियों को कई सुविधाएं मिलेंगी। म्यांमार में बने चक्रवात का असर आज शाम से झारखंड पर। म्यांमार में बने चक्रवात का असर शनिवार की शाम से झारखंड में दिख सकता है। बता दें, बंगाल की खाड़ी से होते हुए उड़ीसा की सीमा के आसपास आएगा। शनिवार को झारखंड के उत्तरी तथा मध्य भाग में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज के बारिश हो सकती है। वहीं सरायकेला और चाईबासा को छोड़ शेष जिलों के लिए मौसम केंद्र ने yellow alert jari किया है। 26 सितंबर को भी इसका राज्य में कहीं-कहीं असर हो सकता है। कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात हो सकती है। वहीं 27 को पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है, जबकि 28 से कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है।
झारखंड में पाँच जनजातीय भाषाओं में छपेगी किताबें। राज्य में सरकारी विद्यालयों के बच्चों को जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा की किताब उपलब्ध कराई जाएगी। राज्य में फिलहाल कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के लिए संताली भाषा में किताब की छपाई होती है। इसके अलावा हो, कुड़ुक, खड़िया एवं मुंडारी भाषा में कक्षा एक व दो के बच्चों को किताब दी जाएगी। अब इन चार भाषाओं की किताब कक्षा तीन से पाँच के लिए भी तैयार की जाएगी। इसकी प्रक्रिया वर्तमान शैक्षणिक सत्र में शुरू होगी। मनरेगा के तहत बनने वाले कुआँ में इक्यानवे प्रतिशत गड़बड़ी। राज्य में मनरेगा के तहत स्वीकृत छप्पन हजार एक सौ इक्यानवे सिंचाई कुओं में से अब तक इक्यावन हजार तीन सौ सैंतालीस कुआँ धरातल पर नहीं उतर पाए हैं। सरकारी भाषा में यह चालू योजना है, यानी काम हो रहा है और पैसे की निकासी हो चुकी है। बता दें, धरातल पर अब तक नहीं उतर पाने वाले कुआँ कुल स्वीकृत योजना का इक्यानवे प्रतिशत है और इन पर पंद्रह सौ से अठारह सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे, जिसमें लातेहार कुआँ निर्माण में बीस प्रतिशत उपलब्धि हासिल की है, जो सबसे ज़्यादा है। बीस अक्टूबर से जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप। बीस अक्टूबर से लेकर तीस अक्टूबर तक आयोजित नेशनल जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के आयोजन को लेकर झारखंड हॉकी के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह सिमडेगा पहुँचे। बता दें, एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम का निरीक्षण करने के बाद उन्होंने विभिन्न भवनों का भी निरीक्षण किया। निरीक्षण के क्रम में कई कमियाँ पाई गई, जिसे दुरुस्त करने का निर्देश दिया गया है। इधर हॉकी झारखंड के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह ने बताया कि 20 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक आयोजित हॉकी टूर्नामेंट का उद्घाटन झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। हाथियों के उत्पात से पीड़ित परिवार को मुआवजा अर्जुन मुंडा। बोलबा सहित सिमडेगा जिला के अनेक क्षेत्रों में हाथी द्वारा ग्रामीणों के घर एवं फसल के नुकसान को देखते हुए केंद्रीय मंत्री सह सांसद अर्जुन मुंडा ने मामले को संज्ञान में लेते हुए प्रधान मुख्य वन संरक्षण से बात की एवं ग्रामीणों एवं किसानों के नुकसान का सही आकलन करते हुए पीड़ित परिवार को शीघ्र मुआवजा देने का निर्देश दिया। बता दें, जिसके आलोक में वन विभाग द्वारा हाथी प्रभावित क्षेत्र का दौरा कर ग्रामीणों के बीच टार्च, मशाल एवं केरोसिन का वितरण किया। आश्वासन दिया गया कि जल्द ही हाथी भगाओ दस्ता मंगाया जाएगा। साथ ही ग्रामीणों के घर एवं फसल का नुकसान हुआ है, उसका अवलोकन कर शीघ्र मुआवजा भुगतान करने की बात कही है। कोडरमा से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद। डोमचांच थाना क्षेत्र के चंचला पहाड़ी के निकट से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद किया गया है। जानकारी के अनुसार पुलिस को शुक्रवार की रात शिबू बर्नवाल के पत्थर खदान के समीप दो मंजिला भवन के निचले कमरे में अवैध विस्फोटक भंडारण करने की सूचना मिली थी। सूचना मिलते ही डोमचांच थाना प्रभारी शशिकांत कुमार, ढाब थाना प्रभारी सुनील पासवान एवं नवलशाही थाना प्रभारी इकबाल हुसैन के द्वारा संयुक्त रूप से छापेमारी की गई।
झारखंड में तैनात होंगे 25 फोरेंसिक लैब वैन। राज्य में अब घटनास्थल से फोरेंसिक नमूने एकत्रित करने से लेकर प्रारंभिक व कुछ सामान्य जांच तक के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। सभी जिलों व राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला के लिए 25 फोरेंसिक लैब वैन चालू करने की योजना बनी है। यह तब संभव होने जा रहा है जब हाई कोर्ट ने पिछले दिनों धनबाद के जज उत्तम आनंद की हत्या मामले में सुनवाई के दौरान राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला के विरुद्ध कड़ी टिप्पणी की थी। छेड़खानी से परेशान छात्राओं ने घेरा आरोपी का घर। रोज रोज की छेड़खानी से परेशान स्कूली छात्राओं के सब्र का बंध आखिरकार शुक्रवार को टूट गया। बता दें, छात्राओं ने छेड़खानी के आरोपी गोपी सिंह को घेर लिया। घेराव कर रही छात्राएं पुलिस को बुलाने और आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग कर रही थी। लगभग डेढ़ घंटे तक घेराव के बावजूद जब पुलिस नहीं पहुंची तो छात्राएं थाना पहुंची और पुलिस से कार्रवाई करने की मांग करने लगी। वहां छात्राओं ने पुलिस को लिखित शिकायत दी। छात्राओं का साथ उनके अभिभावकों के साथ साथ स्कूल के छात्रों और शिक्षकों ने भी दिया। बता दें, खलारी के मोहन नगर में स्थित विद्या विकास केंद्र हाई स्कूल में पढ़ने वाली नौवीं दसवीं कक्षा की छात्राएं आसपास के कुछ असामाजिक तत्वों की छेड़खानी से परेशान थीं। दिल्ली रोहिणी कोर्ट के बाद जमशेदपुर कोर्ट में सुरक्षा अलर्ट। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में शुक्रवार को घटित घटना को लेकर जमशेदपुर कोर्ट में तैनात सुरक्षा कर्मियों को अलर्ट किया गया है। एसएसपी डॉक्टर एम तमिल वानन ने कहा कि जमशेदपुर न्यायालय के सभी न्यायाधीश व उनके परिवार की सुरक्षा को लेकर पुलिस कटिबद्ध है। अपने कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत करते हुए एसएसपी ने कहा कि धनबाद में जज उत्तम आनंद की हत्या के बाद पुलिस ने कोर्ट का जायजा लिया था। उस वक्त एंट्री गेट में व्यवस्था चुस्त की गई थी। कांस्टेबल की संख्या बढ़ाकर सरकार की ओर से उन्हें हथियार मुहैया कराए गए थे। केवाईसी अपडेट के नाम पर ठगी करने वाले से सीआईडी ने की पूछताछ। बीएसएनएल सिम कार्ड का केवाईसी अपडेट के नाम पर दो लाख तिरपन हज़ार रुपये ठगी के आरोप में धनबाद से गिरफ्तार सचिन मंडल और रोहित कुमार सिंह को पूछताछ के लिए रिमांड पर लिया गया है। बता दें, दोनों साइबर अपराधियों से शुक्रवार को सीआईडी एसपी कार्तिक एस ने लंबी पूछताछ की। इस दौरान दोनों ने गिरोह में शामिल सरगना सहित अन्य लोगों की जानकारी दी। बता दें, झारखंड में साइबर अपराधी नए नए तरीके से लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं, जिसमें बीएसएनएल सिम कार्ड का केवाईसी अपडेट के नाम पर साइबर अपराधियों ने ठगी की है।
झारखंड में एसीबी के टीम ने तीन अलग अलग जिलों से रिश्वत लेते अधिकारी को किया गिरफ्तार। राज्य भर में एंटी करप्शन ब्यूरो ने शुक्रवार को विशेष अभियान चलाकर तीन लोगों को घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है, जिसमें गढ़वा जिला स्तरीय अभिलेखागार के प्रधान लिपिक रविंद्र पांडे और हजारीबाग सदर अस्पताल के जिला डाटा मैनेजर दिवाकर अम्बष्ट शामिल हैं। वहीं बोकारो के जरीडीह प्रखंड के ब्लॉक कोऑर्डिनेटर दीपक कुमार कपरदार को निगरानी विभाग ने पीएम आवास योजना में दस हज़ार रुपये रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया है। गुमला के परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम वन शराबियों का अड्डा बन गया है। बता दें इसके बाद बोतलों को ग्राउंड में फेंक कर चल देते हैं। नशा चढ़ने के बाद कई युवक शराब की बोतल गैलरी में ही तोड़ देते हैं, जिससे गैलरी में शीशा बिखरा हुआ रहता है। शराबियों व शरारती तत्वों की इस हरकत से गुमला में बालक व बालिका खिलाड़ियों को ग्राउंड में अभ्यास करने में परेशानी हो रही है। सुबह जब खिलाड़ी ग्राउंड पहुंचते हैं तो ग्राउंड में शराब की बोतल बिखरा हुआ मिलता है। ग्राउंड से बोतल की सफाई करने के बाद खिलाड़ी अभ्यास करते हैं। खिलाड़ियों ने कहा कि हम खेल का अभ्यास करने आते हैं, परंतु हर दिन शराब की बोतल मिलने से परेशानी हो रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.